हेलो दोस्तों, मैं SUNIL CHAUDHARY आपके लिए लेकर के आया हूं दुनिया की विचित्र और अद्भुत जानकारियां। पापुआ न्यू गिनी एक छोटा सा देश, लेकिन ये क्या दुनिया की सबसे अधिक भाषाओं को बोला जाने वाला देश कहा जाता है। 852 भाषाएं बोली जाती हैं और मात्र 88 लाख जनसंख्या है वहां। एंडोरा दुनिया का एक ऐसा देश जहां पर अपनी खुद की Army नहीं है और इस देश की सुरक्षा के लिए France और Spain की Army तैनात रहती है और ये बड़ा ही खूबसूरत यूरोपीय देश है। भारत के एक ऐसे व्यक्ति जिनका नाम है डॉक्टर दशरथ सिंह और ये इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में उनका नाम most educationally qualified person of world यानी कि विश्व के सबसे ज़्यादा शैक्षणिक योग्यता वाले व्यक्ति के रूप में दर्ज है। इस रिकॉर्ड बुक ने उनकी 36 डिग्रियां उनके नाम के साथ रिकॉर्ड में बुक किए हैं, जो कि वास्तव में ही अपने आप में बहुत अद्भुत है। और सबसे चौंकाने वाली बात, ये भारतीय सेना के एक जवान भी हैं। इतिहास का सबसे छोटा युद्ध जो कि इतिहास के पन्ने में दर्ज हुआ, 1896 में Janjibar और England के बीच में युद्ध लड़ा गया। महज 38 मिनट में ही Janjibar ने आत्मसमर्पण कर इस युद्ध का अंत किया। छोटा सा युद्ध लेकिन बड़ा ही विचित्र युद्ध। Codex Leicester ये किताब का नाम है जो कि लियोनार्डो दा विंसी की किताब है। काफ़ी फेमस किताब है और ये किताब इसलिए भी चर्चा में है क्योंकि ये दुनिया की सबसे महंगी बिकने वाली किताब है। इस किताब की कीमत तीस दशमलव आठ मिलियन डॉलर मतलब दो सौ दशमलव दो करोड़ रुपए। विंसी का यह सबसे प्रसिद्ध साइंटिफिक जर्नल है। इसमें 72 पेज हैं और लियोनार्डो दा विंसी की हस्तलिखित पांडुलिपि है। दुनिया के सबसे दौलतमंदों में शुमार बिल गेट्स ने इसे दो सौ दशमलव दो करोड़ में खरीदकर दुनिया में सबसे महंगी किताब खरीदने का रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों, मेरे इस channel NAS success point पर आपको ऐसी और भी जानकारियां मिलती रहेंगी और इस चैनल को बेल बटन के साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।